नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका अपने चैनल Online Samadhan Center में। मित्रों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे लीगल मेट्रोलॉजी के द्वारा जारी मैन्युफैक्चरर, डीलर या रिपेयरर के जो लाइसेंस हैं। लीगल मेट्रोलॉजी इस बार निवेश मित्र पर इनका रिन्यूअल का कार्य कर रहा था, जो कि 1 नवंबर 2020 से शुरू हुआ था और 31 दिसंबर 2020 को समाप्त हो गया है। जो भी हमारे मित्र अपने लाइसेंस का प्रिंट आउट लेना चाहते हैं वो हमारे इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखेंगे और इससे अपने लाइसेंस का प्रिंट आउट आसानी से ले पाएंगे। तो सबसे पहले हम आपको बता दें, इसके लिए हमें निवेश मित्र के पेज को लॉगिन करना है। ये देखिए, निवेश मित्र के पेज पे आप जाएंगे, अपना यूज़र आईडी पासवर्ड डालेंगे और जब लॉगिन करेंगे तो कुछ इस तरह से पेज खुल के आएगा। यहाँ से हम अपने लाइसेंस को प्रिंट आउट लेना है तो हमें डैशबोर्ड पे जाना है। डैशबोर्ड पे देखिए, यहाँ अप्रूव्ड का ऑप्शन है। अप्रूव्ड के ऑप्शन पे जब हम जाएंगे तो यहाँ पे हमें क्लिक करना है। जब हम क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ दिखाएगा रिकॉर्ड फाउंड। ये देखिए टू रिकॉर्ड फाउंड दिखा रहा है। इसका मतलब जो पिछली बार रिन्यूअल हुआ है उसका भी रिकॉर्ड इसके पास है और जो इस बार रिन्यूअल हुआ उसका भी रिकॉर्ड है। तो हमें यहाँ इसको कट करना है। कट करने के बाद हम देखेंगे नीचे तो फर्स्ट नंबर पर जो दिखा रहा है वो इस साल का रिन्यूअल है। इसमें देखिए दो तरह के बॉक्स दिख रहे हैं रेड कलर के। तो जो ऊपर कलर, ऊपर का बॉक्स है रेड कलर का वो फार्म है हमारा, जो नीचे का बॉक्स है सेकंड नंबर पे वो हमारा इस बार का रिन्यूअल का लाइसेंस है। तो इस पर हम क्लिक करेंगे सेकंड नंबर बॉक्स पे, तो यहाँ कैप्चा भरने का ऑप्शन आएगा। इस कैप्चे को हम टाइप करेंगे और फिर सबमिट करेंगे। जैसे ही हम सबमिट करेंगे हमारा जो लाइसेंस है वो हमको दिखने लगेगा। यहाँ देखिए सबसे ऊपर प्रिंट का ऑप्शन है, यहाँ पर आप क्लिक करके प्रिंट आउट ले सकते हैं। अगर प्रिंटर लगा है तो प्रिंट आउट हो जाएगा, नहीं तो आपके डेस्कटॉप या लैपटॉप में सेव हो जाएगा। ये देखिए लाइसेंस है, ये मैं दिखाता हूँ आपको कि कब तक लिए रिन्यूअल हुआ है। नीचे देखिए लाइसेंस रिन्यूड अप टू इकतीस बारह दो हज़ार तीस। ये लाइसेंस जो है वो इकतीस दिसंबर 2030 तक के लिए रिन्यू हुआ है। इस तरह से हम अपना लाइसेंस देख सकते हैं और इसका प्रिंट आउट आसानी से ले सकते हैं। मैं आशा करता हूं कि आपको इस वीडियो से लाभ अवश्य मिलेगा। अगर किसी प्रकार की और समस्या हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। आपने मेरे वीडियो को लास्ट तक देखा, इसके लिए आपको धन्यवाद। नमस्कार।